रसखान के सवैये हम पढ़ रहे हैं और रसखान के कुछ शेष रहे रहे सवैये जो हमारे पाठ्यक्रम में है, उनका सौंदर्य हम जानते हैं। देखिए, सबसे पहले सवैया है, गावे गुनी गणिका गंधर्व और सारद शेष सबै गुण गावत। कितना खूबसूरत से अनु, अनुप्रास अलंकार है। गावे गुनी गणिका गंधर्व, ग वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई है, वृत्त्यानुप्रास है। गावे गुणी गणिका गंधर्व और सारद शेष सबै गुण गावत। कवि कहता है कि गुणवान लोग, गणिकाएं, गंधर्व, शारदा और शेषनाग सबै गुण गावत, श्री कृष्ण के गुणों का गुणगान करते हैं। नाम अनंत गणेश, अनंत गणंत गणंत गणेश जो ब्रह्मा त्रिलोचन पार न पावत। गणेश जी और शिव जी जिनके अनंत नामों की गणना करते हुए थक जाते हैं और ब्रह्मा और त्रिलोचन जो हैं वो पार उनको, उनके पार नहीं पड़ती, उनकी वो पूरे नामों को गिन नहीं पाते। जोगी जति तपसी और सिद्ध निरंतर जाही समाधि लगावत। योगी यति तपस्वी और सिद्ध लोग जिनका ध्यान करने के लिए समाधि लगाते हैं, ताही अहिर की छोहरिया छचियाबर छाछ पे नाच नचावत। उनको अहीर की साधारण लड़कियां जो है थोड़ी सी छाछ के लिए मानव लीला करवाती है, नृत्य करवाती है। ऐसे कृष्ण को बारंबार प्रणाम है। रसखान कहते हैं कि श्री कृष्ण कितने सामान्य क्रियाएं करते हैं, जबकि वो कितने महान, कितने बड़े जो है परमात्मा थे, जिनके गुणों का गान कोई नहीं कर पाता, जिनकी संग, जिनके नामों की गिनती कोई नहीं कर पाता, उनको जो है अहीर की लड़कियां जो है मानव लीला करने पर विवश करती है। खेलत फाग सुहाग भरी अनुराग ही लालन को धरी के। कोई गोपी श्री कृष्ण के साथ फाग खेलने के बाद प्रसन्नता से घर लौट कर आई, उसका वर्णन है। खेलत फाग सुहाग भरी अनुराग ही लालन को धरी के। रसखान वर्णन करते हैं कि कोई गोपी बड़े प्रेम से प्रिय श्री कृष्ण को पकड़कर होली खेलकर स्वयं को भाग्यशाली मानती है। मारत कुमकुम केसर के पिचकारण में रंग को भरी के। वो पिचकारियों में केसरी केसरिया रंग भरकर हाथों में कुमकुम लेकर कृष्ण पर डालती है। गेरत लाल गुलाल लली मनमोहनी मौज मिटा करी के। और वह गोपी लाल गुलाल फेंकती है और अपनी प्रेम विलास की मस्ती जो है, वो लालसा जो है, उसको मौज को पूरा करती है। जात चली रसखानी अली मदमस्त मनो मन को हरि के। और उसके बाद होली खेलने के बाद गोपी अपने सखी के साथ मदमस्त होकर इस प्रकार जाती है, मानो उसका दिल जो है वो हृदय जो है वो हरि ने हरण कर लिया है। यानी ये जो फाग खेलने से नायिका प्रसन्न है और मदमस्त चाल में चली जाती है, इसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। उत्प्रेक्षा अलंकार है जिसमें उसके मदमस्त होने का जो मदमस्त होकर जाने में जो है उसके हृदय के हर लेने की संभावना की गई है। ब्रज भाषा साहित्यिक ब्रज भाषा है। कान भये बस बांसुरी के, अब कौन सखी हमको चाहिए। निसधोस रहे संग साथ लगिए, सौतिन तापिन क्यों सहिए। जिन मोह लियो मन मोहन को, रस खानी सदा हमको दहिए। मिली आओ सबे सखी भाग चले, अब तो ब्रज में बंसुरी रहिए। देखिए यहाँ गोपिकाओं की मुरली के प्रति जो ईर्ष्या है उसका वर्णन हुआ है कि गोपियाँ श्री कृष्ण की मुरली को अपनी सौत जैसी मानने लगी है कि उनकी वो सौतन है और कहती है कि श्री कृष्ण जो है वो मुरली के वश में हो गए हैं। कान भये बस बांसुरी के, अब कौन सखी हमको चाहिए। श्री कृष्ण को तो उनकी मुरली प्यारी है, हमको कौन चाहेगा। निस्धोस रहे, रात दिन साथ रहती है, ये सौत सौत है और ये सौतन का जो ताप है, दुख है, रौब है, वो कैसे सहूं। जिन मोह लियो मनमोहन को, उसने मनमोहन को मोह लिया है। रसखानी सदो सदा हमको दइए, ये बात हमें जलाती रहती है। मिले आओ सखी सब भाग चले, अब तो ब्रज में बांसुरी रही है। कि हे सखियाँ, सखियों, अब ब्रज में रहने का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि अब हमारी जो सौतन बांसुरी है वही श्री कृष्ण के साथ रहेगी, ब्रज में रहेगी। तो यहाँ सौतिया डाह व्यक्त हुई है, सौतन की जो जलन होती है एक स्त्री की, वह व्यक्त हुई है। अंतिम जो तीन सवैये हैं उनको देख लेते हैं। काह कहूँ सजनी संकी रजनी नित बीते मुकुंद की हेरी, आवन रोज कहे मन भावन, आवन की न कभी करो फेरी। सौतिन भाग बढ़ियो ब्रज में जिन लूटत है निसी रंग घनेरी, मोरस खानी लिखी विधना मन मारी के आपू बनी हो अहेरी। इसमें किसी गोपी की व्यवस्था एवं प्रेमाकुलता का बहुत ही खूबसूरत चित्रण हुआ है। गोपी अपनी सखीली से कह, सहेली से कहती है, हे सखी काह कहूँ, काह कहूँ सजनी, कि हे सखी मैं तुमसे क्या कहूँ कि रजनी नित बीते मुकुंद को हेरी। मुकुंद जो है श्री कृष्ण के लिए कहा गया है कि मेरी सारी रात जो है श्री कृष्ण को इंतजार में जो है प्रतीक्षा करते करते बीत गई। आवन रोज कहे मन भावन, कि वो रोजाना आने के लिए कहते हैं। आवन की न कबो करी फेरी, और कभी नहीं आते हैं, उन्होंने कभी सुध नहीं ली मेरी। सौतिन भाग बढ़ियो ब्रज में जिन लूटत है निसी रंग घनेरी।
इसी कारण इस ब्रज में मेरी सौत जो हैं, उनका भाग्य जो है वो खूब अच्छा है, जो श्री कृष्ण के साथ निशिरंग घनेरी रात्रिकालीन में जो है वो अत्यधिक घना आनंद प्राप्त करती हैं। मोह रसखानी लिखी विदना, हे रसखान के माध्यम से वो कहती हैं कि मेरे ईश्वर ने पता नहीं क्या भाग्य लिखा है। मन मारी के आप बनी हो अहेरी, कि मैं स्वयं अपने मन को मारने वाली और मन के स्वयं की शिकारी बन गई हूँ। मैं अपना जीवन श्री कृष्ण के कारण बर्बाद कर रही हूँ। अगला सवैया हम देखते हैं। कौन ठगोरी भरी हरि आजु बजाई है बांसुरिया रंग भीनी, तान सुनी जिन्ही तिन्ही तब ही तिन लाज विदा कर दीनी। घूमे घड़ी घड़ी नंद के द्वार नवीनी, कहा कहूँ बाल प्रवीणी, या ब्रजमंडल में रस खानी सो कौन भटू जो लटू नहीं कौन। ये जो सवैया है, यहाँ गोपी जो है श्री कृष्ण की मधुर स्वर लहरी में बांसुरी बजाए जाने और उससे आकृष्ट होने का जो है उल्लेख कर रही है। वो कहती है अपनी सखी से, कौन ठगोरी भरी हरी आज बजाई है बांसुरिया रंग भीनी, कि श्री कृष्ण ने पता नहीं कैसी जादू भरी बांसुरी आज बजाई है, जिसने जिसने भी उसको सुना है वो ठगा रह गया है। तान सुनी जिन्ही तिन्ही तब ही तिन लाज विदा कर दीनी, जिन्होंने इस माधुरी की मधुर लहरियों को सुना है उसने सारी लोक लज्जा छोड़ दी है। घूमे घड़ी घड़ी नंद के द्वार, और सभी गोपियां नंद के द्वार पर बार बार चक्कर लगा रही है। नवीनी कहा कहूँ बाल प्रवीणी, और वे चतुर नई नवयौवनाएं हर समय श्री कृष्ण पर आसक्त हो रही है। या ब्रजमंडल में रस खानी सु कौन भटू जो लटू नहीं कोनी, इस पूरे ब्रजमंडल में ऐसी कौन सी स्त्री है जो भटू का अर्थ है सखी और लट्टू का अर्थ है आसक्त, जो श्री कृष्ण की इस मधुर बांसुरी वादन पर आसक्त नहीं हो गई, रीझ नहीं गई हो। तो ये श्री कृष्ण की जो है आराध्य की लीलाओं का वर्णन है। और अंतिम जो सवैया है वो हम देखते हैं। आज गई होती भोर ही हो रस खान रही कई नंद के भौन ही, वाको जियो जुग लाख करोड़ जसोमति को सुख जात कयो नहीं। यहाँ एक सखी नंद के भवन में गई है और वो सखी जो है यशोदा, जो श्री कृष्ण को नहला धुलाकर जो श्री कृष्ण का श्रृंगार करके प्यार कर रही है, उसका वर्णन है। सखी कहती है, आज गई होती भोर ही हूँ, मैं आज भोर में ही रसखान रही कही नंद के भवन ही, मैं नंद राय के भवन पर गई और वहाँ क्या देखा, वाह को जियो जुग लाख करोड़, जसोमति को सुख जात कहो नहीं, कि मैं यशोदा के सुख को देखकर जो है मैं उसके उनके सुख का वर्णन नहीं कर पा रही हूँ। उनका पुत्र जो है लाख करोड़ वर्ष जिए, तेल लगाए लगाए के अंजन भौं बनाए बनाए डिठौण ही डिठौण ही कि जो माँ यशोदा है वो बालक को जो है शरीर पर तेल लगाती है, हार पहनाती है, अंजन भौं बनाए काजल से उसकी भौहें बनाती है, बनाए डिठौण ही। डाली हेमलनी हार निहारत, और उसके हेम हेम पुष्पों का हार जो है गले में डालती है। बारत ज्यों चुचकारत छौण ही, जिस प्रकार छौण ही मतलब बछिया जो है, जिस प्रकार बछिया को गाय चुचकारती है वैसे वो माँ जो है यशोदा अपने मातृत्व का, अपने वात्सल्य का जो है, वात्सल्य को श्री कृष्ण पर उड़ेल रही हैं। और ये जो सुख है यशोदा का, ये अवर्णनीय है, अनिर्वचनीय है। तो इसमें कृष्ण के सानिध्य से यशोदा को और उसके वर्णन से रसखान को जो सुख की अनुभूति हुई है उसका वर्णन किया गया है। तो इस प्रकार से मैंने ये जो पांच सवैये बताए हैं, इनका भाव सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य आप जो है अपनी नोटबुक में लिखकर मुझे भेजें। धन्यवाद।